आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न है आठ मीटर ऊंचाई और आधार की त्रिज्या छह मीटर वाले एक शंकु के आकार का तंबू बनाने में तीन मीटर चौड़े तिरपाल की कितनी लंबाई लगेगी? यह मानकर चलिए कि इसकी सिलाई और कटाई में 20 सेंटीमीटर लंबा तिरपाल अतिरिक्त लगेगा। तो पाई बराबर तीन दशमलव एक चार का प्रयोग कीजिए, यह हमें कहा गया है। तो दोस्तों, यहाँ जो हमें कहा जा रहा है कि एक शंकुनुमा क्या है? तंबू है। एक शंकुनुमा क्या है? तंबू है। अब इस तंबू को देखिए दोस्तों, इस प्रकार का ये तंबू होगा। हमें दिया गया है उसके आधार का, हमें उसके आधार की त्रिज्या दे दी गई है। तो ये देखिए इस प्रकार का शंभू है। तो देखिए यहाँ से इसकी लंबवत ऊंचाई दी गई शंकु की कितनी? आठ मीटर और इसकी त्रिज्या, आधार की त्रिज्या दी है छह मीटर। तो इस शंकु की और इसकी तिर्यक ऊंचाई क्या हो जाएगी दोस्तों? एल। तो इसकी तिर्यक ऊंचाई हम इसकी सहायता से निकाल लेंगे। तो तिर्यक ऊंचाई का सूत्र क्या होता है? एल बराबर करणी के अंदर ये हो जाएगा एच का वर्ग धन आर का वर्ग। हल करते हैं तो एल बराबर करणी के अंदर आठ का वर्ग धन छह का वर्ग। हल करने पे कितना आएगा? अठी अठी चौसठ धन छह छह छत्तीस, यानी ये हो जाएगा चौसठ धन छत्तीस। तो चौसठ धन छत्तीस किसके बराबर होता है? सौ के बराबर। तो करणी सौ का मान कितना आएगा दोस्तों? एल का मान आ गया दस मीटर। एल कितना आ जाएगा? दस मीटर इसका शंकु का तिर्यक ऊंचाई। और हमें क्या जा रहा है कि एक चादर है, इस तिरपाल तिरपाल की हमें, तिरपाल का चादर है जो हमें ज्ञात करना है कि इस शंकु को बनाने में जो हम ऊपर लगाएँगे, इसके ऊपर कैनवासिंग करेंगे, तो उसके लिए हमें इसकी चौड़ाई दे दी गई है इस चादर की। वो कितनी है दोस्तों? तो इसकी चौड़ाई हमें दी गई है जो कि है, जो कि कितनी है दोस्तों? इस तिरपाल की चौड़ाई तीन मीटर, तीन मीटर ये चौड़ाई है। हमें क्या निकालना है? इसकी तिरपाल की लंबाई ज्ञात करना है। तो दोस्तों हमें ये तिरपाल की लंबाई ज्ञात करनी है। तो दोस्तों इसकी लंबाई ले लेते हैं एक्स मीटर, ये हमें ज्ञात करनी है। ये क्या है? हमारा तिरपाल है जिसको हम इस शंकु के ओर बिछाएँगे। तो जो शंकु का वक्र पृष्ठ होगा वही तिरपाल का क्षेत्रफल होगा। तो इसके लिए यहाँ से देखिए दोस्तों जो हम दिया गया है वो लिख लेते हैं। शंकुनुमा, शंकुनुमा तंबू, शंकुनुमा तंबू की ऊंचाई, शंकुनुमा तंबू की ऊंचाई एच, एच बराबर कितना है? आठ मीटर। त्रिज्या, त्रिज्या आर बराबर छह मीटर। और इसकी एल हमने निकाली है तिर्यक ऊंचाई, इसकी तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई एल बराबर ये कितना है? दस मीटर। तो यहाँ से इसका वक्र पृष्ठ क्या हो जाएगा? तो चूंकि दोस्तों, चूंकि जितना जितना शंकु का वक्र पृष्ठ होगा, शंकुनुमा तंबू, जितना शंकुनुमा तंबू का वक्र पृष्ठ होगा, वक्र पृष्ठ होगा, वह चादर के क्षेत्रफल के बराबर होगा, यानी तिरपाल तिरपाल के क्षेत्रफल के बराबर होगा, क्षेत्रफल के बराबर होगा, क्योंकि उसी तिरपाल को हमें शंकु के रूप में बनाना है, बराबर होगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, तो देखिए दोस्तों क्या हो जाएगा, तिरपाल का क्षेत्रफल, तिरपाल का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, शंकुनुमा तंबू का वक्र पृष्ठ, शंकुनुमा तंबू का वक्र पृष्ठ। तो वो दोस्तों वक्र पृष्ठ का सूत्र क्या होता है शंकु का, ये हो जाएगा पाई आर एल, और यहाँ से तिरपाल का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, इसकी लंबाई गुणित चौड़ाई। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये देखिए हो गया x गुणा लंबाई x चौड़ाई तीन मीटर बराबर, ये हो जाएगा पाई का मान तीन दशमलव एक चार गुणा छः गुणा एल का मान दस। अब इसे हल करते हैं तो x बराबर क्या आएगा, तीन दशमलव एक चार का गुणा दस से ये हो जाएगा इकतीस दशमलव चार गुणा छः बटा तीन, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, कितना आ रहा है दोस्तों x बराबर ये हो जाएगा बासठ दशमलव आठ, बासठ दशमलव आठ मीटर, ये हो गया हमारे तिरपाल की लंबाई। तो अब दोस्तों हमें क्या कहा गया है कि इसके लिए अतिरिक्त, देखिए प्रश्न में कि 20 सेंटीमीटर कटाई में 20 सेंटीमीटर लंबा तिरपाल अतिरिक्त लगेगा, तो हमारा कुल तिरपाल की लंबाई, तो कुल तिरपाल की लंबाई पर चूंकि 20, 20 सेंटीमीटर तिरपाल, 20 सेंटीमीटर तिरपाल, लंबा तिरपाल, लंबा तिरपाल अतिरिक्त लगेगा, अतिरिक्त लगता है, कटाई में अतिरिक्त लगता है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा x, इसलिए लंबाई, तिरपाल की लंबाई, तिरपाल की लंबाई ये क्या हो जाएगा दोस्तों बासठ दशमलव आठ मीटर, बासठ दशमलव आठ मीटर धन बीस सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलना पड़ेगा, तो हमें चूंकि पता है एक सेंटीमीटर बराबर एक बटा सौ मीटर। अब हम इसे हल करेंगे तो क्या होगा यहाँ से बासठ दशमलव आठ धन बीस बटा सौ मीटर। अब यहाँ से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बासठ दशमलव आठ धन शून्य दशमलव दो, तो इन्हें जोड़ने पे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बासठ दशमलव आठ में शून्य दशमलव दो जोड़ेंगे, ये हो जाएगा तिरसठ, कितना हो जाएगा दोस्तों तिरसठ मीटर। तो ये हो गया हमारे कुल लंबाई कितनी चाहिए तिरपाल की, तिरसठ मीटर होगी। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।